तो ये अपने पास एक ईओ स्मिथ का गीज़र का पीसीबी रिपेयर करने के लिए आया था। इसमें दो पीसीबी होते हैं एक्चुअल में। ये जो एक पीसीबी देख रहे हो और ये डिस्प्ले वाला पीसीबी होता है। तो इसके अंदर आप देख सकते हो तो ई फाइव एरर आ रहा है E five E for elephant और फाइव एरर आ रहा है और एरर जा नहीं रहा है। ये इसको मैंने अच्छे से चेक किया है। चेक करने के बाद मुझे प्रॉब्लम इसके अंदर मिला है कि ये जो ट्रांसफार्मर इसके अंदर लगा हुआ है, जीरो बारह का ट्रांसफार्मर, ये सही से काम नहीं कर रहा है। मतलब ये बारह वोल्टेज आउटपुट नहीं दे रहा है। और इसके ऊपर इधर देखो पच्चीस वोल्टेज का एक कैपेसिटर लगाया हुआ है, इधर पच्चीस वोल्टेज का कैपेसिटर लगा हुआ है। इसका मतलब इसने कम से कम बारह वोल्टेज आउटपुट देना चाहिए, वो नहीं दे रहा है। मैंने इसको वोल्टेज भी चेक किया, इसके प्राइमरी जो वाइंडिंग है ट्रांसफार्मर की वो ख़राब हो गई है। मतलब जो यहाँ पे अपना 230 वोल्टेज आ रहा है इधर और इधर अगर चेक किया तो 230 वोल्टेज आ रहा है, इधर यहाँ पे अपना जो छः वोल्टेज सॉरी बारह वोल्टेज आना चाहिए वो नहीं आ रहा है। तो इस ट्रांसफार्मर को निकाल के मैं दूसरा ट्रांसफार्मर लगा देता हूँ और ट्रांसफार्मर लगाने के बाद आपको दिखा देता हूँ कि ये प्रॉब्लम सॉल्व हुआ है या नहीं हुआ है। तो इस ट्रांसफार्मर को अभी दोबारा ध्यान से देखो, ये ट्रांसफार्मर इधर लगा हुआ है, इधर एस एम पी एस का चॉपर लगा हुआ है, लेकिन ये ट्रांसफार्मर ख़राब है, ये ख़राब नहीं, इधर से आउटपुट वोल्टेज आ रहा है तभी तो डिस्प्ले लग रहा है, लेकिन ये ट्रांसफार्मर सही से काम नहीं कर रहा है, तो इसको मैं रिप्लेस कर देता हूँ। अभी आप देख सकते हो मैंने यहाँ से ये जो वाला ट्रांसफार्मर था, इस ट्रांसफार्मर को बाहर निकाल दिया है। बाहर निकालने के बाद अपना ये जो बाहर से जो ट्रांसफार्मर मार्केट में मिलता है वो जीरो बारह का ट्रांसफार्मर, इसके ऊपर देख सकते हो आप, इसके ऊपर लिखा हुआ है जीरो बारह। जीरो बारह का ट्रांसफार्मर जो 500 मिली एम्पेयर का आता है वो ट्रांसफार्मर यहाँ पे इनपुट सप्लाई के दो लाइनें लगा दी है और यहाँ पे दो आउटपुट की लगा दी है, मतलब बारह वोल्टेज की। और इसको लगाने के बाद ये अपना डिस्प्ले, आप डिस्प्ले भी देख सकते हो, इसके ऊपर जो बटन है ये ऑन ऑफ का बटन है और ये टेम्परेचर कम ज़्यादा करने के लिए दो बटन दिए हुए हैं। तो इसको मैं अभी ऑन कर देता हूँ, राइट, ऑन कर दिया, शायद बल्ब बंद करना पड़ेगा, ये चमक रहा है, बराबर। अभी ऑन का बटन दबा दिया, इधर अभी देखो आप, इधर दिखा रहा है थर्टी डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर और रिले ने भी सप्लाई छोड़ दिया, मतलब जो कॉइल को जो सप्लाई जाता है यहाँ से वो रिले ने सप्लाई भी छोड़ दिया है। तो अभी सही से वर्किंग करने लग गया है। अभी इस टेम्परेचर को अगर आपको सेट करना है तो यहाँ से आप टेम्परेचर सेट कर सकते हो। अभी सेवेंटी डिग्री सेल्सियस पे सेट है, उसको अगर बढ़ाना है, सॉरी इधर से कम हो रहा है, ये सिक्सटी फाइव हो गया, राइट। इस तरीके से ये सही से वर्किंग करना चालू कर दिया है। और अभी नॉर्मल टेम्परेचर कितना है तो ये thirty one degree Celsius temperature है। मतलब अगर इस सेंसर को मैंने गर्म कर दिया, इधर इसका जो सेंसर अपने पास है उस सेंसर को अगर आपने ये जो सेंसर देख रहे हो आप, इस सेंसर को अगर गर्म कर दिया तो थर्टी वन से ऊपर चला जाएगा टेम्परेचर, मतलब टेम्परेचर इसके ऊपर शो कर देगा कि ये देखो थर्टी टू हो गया, राइट, थर्टी थ्री हो गया, इधर देखो थर्टी, क्योंकि सेंसर को मैंने घिस दिया तो इसका मतलब है अभी अपना थर्टी फोर हो गया। अभी अपना पीसीबी सही से वर्किंग कर रहा है। इस तरीके से अगर आपके पास कोई ईओ स्मिथ का गीजर है, उसके अंदर ऐसा पीसीबी है, उस उसमें अगर कुछ दिक्कत आ गया आ रहा है तो कमेंट बॉक्स में जाके कमेंट करो, अपने इस चैनल को सब्सक्राइब करो, आपका भी पीसीबी रिपेयर हो जाएगा। Thank you.